एकाधिकेन पूर्वेण और अंत्योर्दश अंत्योर अंत्योर्दश के पी ये इस विधि का नाम रखा गया है। अब देखिए इस तरीके से हम हल करके देखें यहाँ सवाल तो हमको मिलता है। एक उदाहरण है जिसे हम उदाहरण 26 के रूप में यहाँ पर किताब में देखते हैं। उदाहरण 26, यहाँ हमें एक संख्या दी हुई है पैंसठ, जिसका हमें वर्ग करना है। तो इसे आप लिख सकते हैं पैंसठ गुणा पैंसठ। यह भी उत्तर के दो भाग हैं, उत्तर का बायां भाग और दायां भाग। हम यहाँ लिखें उत्तर का बायां भाग और यहाँ उत्तर का दायां भाग। आपने इसके पहले के उदाहरणों में देखा है कि दायां भाग और बायां भाग में फ़र्क क्या है। जो दाहिना भाग होता है वो इकाई, दहाई या सैकड़ा जैसी उस प्रश्न की परिस्थितियां उसको प्रदर्शित करता है और बायां भाग उसके बाद के स्थानों को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ जो हम दायां भाग ले रहे हैं वहाँ पर इकाई और दहाई ही होंगे, बाकी ये कुल सैकड़ों को प्रदर्शित करेगा। और इसका जो परिणाम होगा वो हम आपके सामने लिखते हैं कि जो बायां भाग होगा वो इस दहाई और इससे एक अधिक का गुणा होगा। तो हम लिखेंगे बायां भाग मतलब इस संख्या की दहाई में क्या है और गुणा दहाई से एक अधिक, दहाई धन एक। और जो दाहिना भाग होगा वो इस इकाई का वर्ग होगा। यहाँ पर पाँच है तो इसका वर्ग होगा, यानी पाँच गुणित पाँच होगा यहाँ पर। तो ये जो हल होगा वो पैंसठ के वर्ग को दिखाएगा। आप इसको हल करें, आपको मिलेगा पाँच का वर्ग करने पर पच्चीस, मतलब जो संख्या हमको मिलेगी उसके इकाई इकाई और दहाई में क्रमशः पाँच और दो होंगे और सैकड़ा और उसके बाद के स्थान पर हमको मिलेगा जो संख्या की दहाई है वो गुणा दहाई से एक अधिक, यानी छः गुणित सात। तो आपको यहाँ पर मिलेगा चार दो और यहाँ मिलेगा दो और पाँच। तो कुल जो आपका परिणाम होगा वो इस तरह से होगा कि आप जो संख्या प्राप्त करेंगे उनकी इकाई दहाई से हज़ार तक इस तरह से संख्या मिलेगी आपको पाँच दो दो चार चार हज़ार दो सौ पच्चीस। तो ये जो संख्या आपको मिली है वो पैंसठ का वर्ग होगी। आप इसे पैंसठ का पैंसठ में गुणा करके भी देखिए, जांच करके देखिए कि हल इतना आता है या नहीं। एक और संख्या हम लें जो तीन अंकों की है और देखें कि इस विधि से हम यदि इसका वर्ग करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। आपके पास पहले वाले उदाहरण में पैंसठ का वर्ग करना था और उसमें आपने किया था कि इसका गुणा करके आपने इकाई और दहाई में लिखा और दहाई में जो था उस, उससे एक अधिक लेकर आपने दहाई से गुणा किया, तो छः गुणित सात किया तो आपको सैकड़े मिले और पाँच का गुणा पाँच से किया या पाँच का वर्ग मिला तो आपने उसे इकाई दहाई में लिखा। तो इस तरह से आपको संख्या का हल मिल गया था। अब इस संख्या में आप क्या करेंगे, जहाँ पर आपको 125 का वर्ग ज्ञात करना है या 125 में 125 का गुणा करना है। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पर दहाई में तो दो है और यहाँ आप कह रहे थे कि दहाई से एक बढ़ा दो, तो आप देखिए कि जो संख्या यहाँ लिखी हुई है 125, उसमें दो दहाई और एक सैकड़ा है। आप इसे ये भी कह सकते हैं कि ये बारह दहाइयाँ हैं और पाँच इकाइयाँ हैं। यदि आप इसको बारह दहाइयों के रूप में देखें तो यह सवाल इसकी तरह हो जाता है और इसका जब हल आपको लेना होगा तो आप फिर दो हिस्से करेंगे। पहले वाले हिस्से में एक इकाई का वर्ग यदि आपको लेना तो यहाँ पर आप पाँच का वर्ग करेंगे और यहाँ पर आप जो दहाई में संख्या है जो बारह दहाइयों के रूप में है उसमें उससे एक ज़्यादा यानी आप तेरह का गुणा करेंगे तो जो परिणाम आपको मिलेगा वो आपका हल होगा। तो आइए देखें कितना होगा। तेरह का बारह बार पहाड़ा पढ़ लें या आप तेरह का बारह से गुणा करें तो आपको मिलेगा तेरह दूनी छब्बीस की छः हासिल आई दो, तेरह कम तेरह और दो पंद्रह, एक सौ छप्पन आपको बायां हिस्से में मिला जो एक सौ छप्पन सैकड़े को बताता है और यहाँ आपको मिला पच्चीस जो पच्चीस इकाइयों को प्रदर्शित करता है। तो आप इसको एक साथ अगर लिख लें तो आपको मिलेगा एक पाँच छः दो पाँच यानी पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस। तो ये जो संख्या आपको मिल रही है वो 125 गुणित 125 का हल है या 125 का वर्ग है। ऐसा ही आप किसी और भी संख्या के लिए कर सकते हैं। अगर आपके पास यहाँ दो संख्याएं हैं जो दहाई और सैकड़े को प्रदर्शित करती हैं तो आप उस पूरे को दहाई के रूप में भी स्वीकार कर सकते हैं, बारह दहाइयाँ कह सकते हैं आप, और उसको हल करके आप इसी तरह से जैसा आपने पैंसठ का वर्ग निकाला था बिल्कुल उसी तरह से इसको भी हल निकाल सकते हैं। दहाई और दहाई से एक अधिक का दोनों का गुणा, और यहाँ हमको जो मिलेगा इकाई और दहाई में वो इस इकाई के वर्ग के बराबर होगा। तो ये एक तरीका है जिसे आप एकाधिकेन पूर्वेण और अंत्य और दश के अपि के नाम से जानते हैं। तो बच्चों, इस तरह के सवालों में जहाँ पर आपको इकाई में पाँच है, ऐसे प्रश्नों में या ऐसी संख्याओं को वर्ग निकालने में आप इस विधि का उपयोग कर सकते हैं। तो आप अलग-अलग संख्याएं लीजिए और वर्ग करके देखिए, आप बहुत मज़े के साथ बहुत आसानी से इसका हल निकाल लेंगे।